टाइमिंग की बात करता हूं।
जी।
सारे विपक्षी दल, ओवैसी हो, राहुल गांधी जी हो या अरविंद केजरीवाल हो या ममता जी हो, ये झूठ की राजनीति कर रहे हैं।
हम्म।
इसलिए टाइमिंग का महत्व नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ने 2019 में अपने घोषणा पत्र में कहा है कि हम CAA लेकर आएंगे और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के जो शरणार्थी है उनको नागरिकता देंगे। तो भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा बहुत स्पष्ट है और वो एजेंडे के आधार पर हमें बहुमत मिला है। 2019 में ही ये बिल संसद के दोनों सदनों ने पार कर दिया।
हम्म।
उसके बाद कोविड के कारण थोड़ा लेट हुआ। अब टाइमिंग का क्या महत्व है?
हम्म।
सरकार ने अपनी विल चुने जाने से पहले अभिव्यक्त कर दी है। चुनने के बाद फर्स्ट प्रायोरिटी में पहले ही साल में दोनों सदनों से इस कानून को मान्यता मिल गई है। रूल्स फॉर्मेलिटी है।
अ,
अब टाइमिंग का या पॉलिटिकल गेन या लॉस का सवाल नहीं है। अब विपक्ष तुष्टिकरण की राजनीति कर कर, एपिसमेंट की पॉलिटिक्स कर कर वोट बैंक को कंसोलिडेट करना चाहता है। मैं उनको विनंती करना चाहता हूं कि आप एक्सपोज हो चुके हो, ये मत करिए। पूरे देश की जनता जानती है कि CAA इस देश का कानून है और ये चार साल में मैं कम से कम इकतालीस बार बोला हूं कि ये होगा, चुनाव के पहले होगा। अब क्या मतलब, मतलब है टाइमिंग का सवाल करने का?
तो इतने साल तो हुआ नहीं ना, 2019 के बाद अब हुआ है। तो
स्मिता जी, मुझे एक बात बताइए, will of legislator, will of government bill से प्रकट होता है या रूल्स से प्रकट, प्रकट होता है? ऑब्वियसली बिल से।
हम्म।
रूल व्यवस्था करता है, जो करने में पहले कोविड के कारण और बाकी सारे पॉलिटिकल इश्यूज के कारण लेट हुआ, मगर कब से नागरिकता मिलेगी?
हम्म। हम्म।
तो 2014 के पहले से।
हम्म।
वो थंब रूल वहीं का वहीं है। आज क्या फर्क पड़ गया है बताइए? कोई फर्क नहीं पड़ा है।